नमस्कार, स्वागत है आपका Prince Civil Services के इस यूट्यूब चैनल पर। मेरा नाम है चित्रांशु पांडे और आज इस वीडियो में हम करंट अफेयर्स से जुड़े एक और टॉपिक के बारे में चर्चा करेंगे। और आज हमारा टॉपिक रहेगा INS Vagir. ये इंडियन नेवी नेवी की एक सबमरीन है जिसे हाल ही में भारतीय नौसेना में शामिल किया गया है। आज इस वीडियो में हम इससे जुड़े सभी महत्वपूर्ण पहलुओं पर व्यापक चर्चा करने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले हम देखेंगे वाई इन न्यूज़, ये टॉपिक या ये सबमरीन अभी हाल ही में चर्चा में क्यों आई है। So this is the fifth Scorpene class conventional submarine जिसे हाल ही में इंडियन नेवी में कमीशन किया गया है, शामिल किया गया है। तो अब ये पहला प्रश्न है कि ये स्कॉर्पियन क्लास सबमरीन क्या है। तो स्कॉर्पियन क्लास सबमरीन के कुछ बेसिक फंडामेंटल्स हैं कि कितनी गहराई पर ये जा सकती है। कन्वेंशनल का मतलब है कि ये न्यूक्लियर पावर सबमरीन नहीं रहने वाली है, ये कन्वेंशनल सबमरीन है जो डीजल इलेक्ट्रिक व्हीकल की तरह काम करेगी। तो इसी की श्रेणी में अभी इसे पाँचवें नंबर पर शामिल किया गया है। हालाँकि इससे पहले चार और सबमरीन्स को भी शामिल किया गया था। इसके बारे में हम आगे वीडियो में चर्चा करेंगे कि किस प्रोजेक्ट के तहत इस सबमरीन्स को बनाया जा रहा है और कौन-कौन से देश इस प्रोजेक्ट के साथ भारत के साथ सहभागिता निभा रहे हैं। तो this latest submarine gets its name from the erstwhile Vagir, a submarine that served the Navy between 1973 and 2001. तो इसका मतलब यह है कि जो इस सबमरीन का नाम वागीर रखा गया है, ये भारत के इससे पहले भी एक सबमरीन थी 1973 से 2001 के बीच, इसका नाम वागीर था और उसी सबमरीन के नाम पर इस सबमरीन का भी नाम वागीर रखा गया है। इससे पहले एक वीडियो हमने आईएनएस विक्रांत के बारे में चर्चा की है और मैंने आपको बताया था कि जो विक्रांत नाम है उस इंडियन जो आपका आईएनएस विक्रांत है, उस विक्रांत का नाम भी इससे पहले के एक इंडियन शिप के नाम पर, विक्रांत के नाम पर रखा गया है। तो ये एक तरह के कह सकते हैं ट्रेडिशन है इंडियन नेवी में या डिफेंस में कि हम नए नए जो भी इक्विपमेंट शामिल करते हैं उनको कहीं ना कहीं अपने पुराने उन इक्विपमेंट्स का ही नाम देते हैं जो अब रिटायर हो चुके हैं। तो this construction of this new Vagir जो है बिगिन हुआ था 2009 में, 2009 में इसका कंस्ट्रक्शन शुरू किया गया था और इसने 2021 में, 22 में फरवरी में लास्ट ईयर पहली बार इसको सी में उतारा गया, यानी ओशन में उतारा गया। और इसके बाद 2023 जैसा आपको आज मालूम चल रहा है कि इसे हाल ही में इंडियन नेवी में कमीशन भी कर लिया गया है। तो अराउंड 12 ईयर्स के आसपास इस सबमरीन को बनाने में समय लगा है। It is among the six submarine being built by Mazagon Dock Ship Builders Limited Mumbai. तो ये बेसिकली एक कंपनी है जो इन सबमरीन्स को, इन सबमरीन्स को बना रही है।
और in the collaboration with French MS Naval Group under project 75। तो एक प्रोजेक्ट 75 है इंडियन नेवी का, जिसके अंतर्गत फ्रेंच एक कंपनी के साथ मिलकर ये कंपनी इंडिया की कुछ छह न्यूक्लियर पावर नहीं, कन्वेंशनल पावर पर आधारित कुछ सबमरीन्स बना रही है स्कॉर्पियन क्लास की, और उन छह सबमरीन्स में ये पांचवी है। That clearly means कि इससे पहले चार और सबमरीन को लॉन्च किया जा चुका है और आने वाले साल में एक सबमरीन और लॉन्च की जाएगी। तो अब हम आगे बढ़ते हैं वीडियो में और देखते हैं what is project 75, कि ये प्रोजेक्ट 75 बेसिकली है क्या। It is a program by the Indian Navy that entails building six Scorpene class attack submarine. जैसा मैंने आपको बताया, ये छह स्कॉर्पियन क्लास अटैक सबमरीन को बनाने के लिए इंडियन नेवी का एक प्रोजेक्ट है, एक प्रोग्राम है। Scorpene is a conventional power, मतलब जो न्यूक्लियर पावर्ड नहीं है। सबमरीन वेइंग 1500 टन्स, जिसमें वेट कितना आ सकता है, 1500 टन्स का इसका टोटल वेट होना चाहिए, and can go up to depths of 300 metres, यानी ये आपके सरफेस से, ओशन के सरफेस से अराउंड 300 मीटर्स तक अंदर जा सकती है। तो इतनी इसकी पावर होती है। और ऐसी ही सबमरीन जो इन फंडामेंटल्स पर फिट बैठती है उसको क्या बोलते हैं, Scorpene class submarine. The Mazagon Dockyard Limited जो है कंपनी, ये ऐसी ही छह सबमरीन्स को बना रहा है, जिसमें साथ में कौन है, फ्रांस। और ये डील जो हुई थी इस प्रोजेक्ट 75 की, वो 2005 में हुई थी, और उसका जो टाइम आ, कितना वैल्यू था उस डील का, 3.75 बिलियन यूएस डॉलर्स में ये डील इंडिया ने साइन की थी। तो ये प्रोजेक्ट फाइव सेवेंटी फाइव है जो आपका 2005 अक्टूबर में साइन किया गया था इंडिया और फ्रांस की कंपनी के बीच, और इसमें छह स्कॉर्पियन क्लास की सबमरीन बनाई जानी है, जिसमें आपकी चार बन चुकी थी, एक पांचवी अभी बनी है और एक और छठवीं सबमरीन अभी हाल ही में लॉन्च की जाएगी। तो इनमें हम देख लेते हैं कि इससे पहले चार कौन-कौन सी बनी है। आईएनएस कलवरी, कल इसको लॉन्च किया गया 2017 में, आईएनएस खांदेरी 2029 19 में, आईएनएस करंज एंड वेला, इन दोनों सबमरीन्स को 21 में लॉन्च किया गया, और बागीर जैसा कि आप देख रहे हैं 23 में इसे रिसेंटली लॉन्च किया गया है, और एक और प्रोग्राम है वाक्सीर, इसको 2023 में लॉन्च किया जाना था but is accepted to be inducted in next year 2024 में इसको भी लॉन्च कर दिया जाएगा। तो अपकमिंग कौन सी सबमरीन हो सकती है ये भी आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है, तो उसका आंसर है वाक्सीर। तो इन छह का अलग-अलग नाम रखा गया और ये जितने भी छह आप नाम देख रहे हैं, ये इस नाम की सबमरीन्स पहले भी इंडियन नेवी में सर्व कर चुकी हैं, जो अब डी कमीशन की जा चुकी हैं, और उन्हीं के नाम पर इनका नया नया नाम दिया गया है। तो ये है आपका प्रोजेक्ट 75।
अब अगर हम इस पर्टिकुलर इंडिविजुअल सबमरीन की बात करें कि इस INS Vagir की क्या क्या कैपेबिलिटीज हैं, क्या क्या इसकी स्पेशलिटीज हैं, तो आपको देखना होगा estimated endurance of approximately 50 days. अब इसका क्या मतलब होता है? इसका मतलब ये है कि ये सबमरीन अराउंड 50 डेज तक अंडर वाटर रह सकती है, मतलब पानी के अंदर रह सकती है। एक बेसिक फंडामेंटल ये है कि एक सबमरीन जो होती है, जो न्यूक्लियर पावर नहीं होती है, वो पानी के अंदर एक लिमिटेड टाइम तक ही रह सकती है। उसके बाद उसको सरफेस से ऊपर आना पड़ता है ताकि वो बाहर से ऑक्सीजन दोबारा अपने अंदर इनहेल कर सके, ताकि उसके अंदर जो रह रहे ऑफिसर्स हैं वो सांस ले सकें। तो ऐसे में एक सबमरीन की जो बेसिक आप कह सकते हैं स्पेसिफिकेशन होता है वो यही है कि उसका एंड्योरेंस क्या है, कितने टाइम तक वो सरफेस के अंदर रह सकती है। क्योंकि अगर कभी इन फ्यूचर वॉर होता है तो उसमें सबमरीन अगर सरफेस से बाहर आती है तो सबमरीन की जो स्पेशल चीज़ है वो यही है कि वो अंडर the surface काम करती है, छुप कर। अगर सरफेस से बाहर आ रही है तो ईजिली उसको कोई भी रडार, कोई भी सोनार देख सकता है, पिकअप कर सकता है और ऐसे में उस पर अटैक कर सकता है। तो सबमरीन की जो स्पेशल चीज़ है वही यहाँ से फिनिश हो जाती है। तो इसीलिए इसका एंड्योरेंस बहुत ज़्यादा मैटर करता है और इस पर्टिकुलर सबमरीन का एंड्योरेंस अराउंड 50 डेज है, यानी ये 50 दिन तक under water without coming on the surface रह सकती है, सर्वाइव कर सकती है। Capability of operating in a wide range of naval combat including anti warship and anti submarine operations, मतलब ये कई तरह के ऑपरेशंस में काम कर सकती है जिसमें anti warship, anti submarine operation, intelligence gathering, जैसा कि मिशंस होते रहते हैं कि हमारी सबमरीन्स या किसी पर्टिकुलर कंट्री की सबमरीन्स इंटेलिजेंस भी कलेक्ट करती है, ये काफ़ी तरह से कह सकते हैं नज़रों में आए बिना लंबा ट्रेवल कर सकती हैं, तो ये इंटेलिजेंस के भी काम आती हैं। And surveillance and naval mine laying, तो इन सभी कामों में ये सबमरीन्स को यूज किया जा सकता है। अराउंड 220 फीट लॉन्ग है ये submarine and have a height of 40 feet, तो इतनी लंबी और चौड़ी सबमरीन बनाई गई है। It can reach the highest speed of 11 knots. आपको पता होना चाहिए कि इंडिया सी में, ओशियन में जो है स्पीड को नॉट्स में मेजर किया जाता है और ये 11 नॉट्स ऑलमोस्ट 20 किलोमीटर पर आवर्स के बराबर है। यानी 20 किलोमीटर इसकी आप कह सकते हैं हाईएस्ट स्पीड है ऑन the surface, जबकि अंडर द सरफेस ये स्पीड और भी ज़्यादा बढ़ जाती है 20 नॉट्स, जो कि अराउंड है 37 किलोमीटर पर आवर। तो ये स्पीड अंडर the surface जाने के बाद और ज़्यादा बढ़ जाती है। इसके अलावा इसमें एक और फीचर है, वो है इसका इन एयर इंडिपेंडेंट प्रोपलेशन। इसका मतलब क्या है कि ये इनेबल करता है इस नॉन न्यूक्लियर सबमरीन को to operate for a long time without access to surface oxygen. यानी कि मैं आपको बताया था एंड्योरेंस के बारे में कि ये सिस्टम कहीं ना कहीं सबमरीन्स को ये पावर देता है कि वो एक लंबे टाइम तक without coming on the surface under the water रह करके चीज़ों को मैनेज कर सके, ऑक्सीजन को मैनेज कर सके।
तो ये कुछ बेसिक आपकी कह सकते हैं कैपेबिलिटीज़ हैं इस INS Vagir की। इसके अलावा इसकी स्ट्रेटेजिक इंपॉर्टेंस भी है। जैसा कि आपको पता है इंडिया इस समय अगर ज्योग्राफिकल पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो वहाँ पर आप देखेंगे बगल में चाइना और, और पाकिस्तान, तो लगातार हम अंडर the कह सकते हैं सर्विलांस ही रहते हैं। तो ऐसे में हमारे पास भी इन सर्विलांस के लिए कुछ बेहतर सबमरीन्स होनी चाहिए। तो ऐसे में इस INS Vagir की इंपॉर्टेंस भी बढ़ जाती है। Currently India has less number of submarine than what is required. हमें जितनी सबमरीन्स चाहिए हम अभी फिलहाल उससे कुछ कम सबमरीन्स पर ही ऑपरेट कर रहे हैं, तो हमारी रिक्वायरमेंट और ज़्यादा सबमरीन्स की है। India operates one submarine in a nuclear powered class, जिसको कहते हैं चक्र। तो इस समय हमारी न्यूक्लियर पावर्ड क्लास की सबमरीन सबसे स्ट्रांग मानी जाने वाली एक है चक्र क्लास की और दो और हैं जिसे अरिहंत क्लास कहते हैं। तो हमारे पास करेंटली तीन न्यूक्लियर पावर्ड सबमरीन है, एक चक्र क्लास की और एक दो अरिहंत क्लास की, और हमें अभी कुछ और ज़्यादा सबमरीन्स की नीड है। तो ऐसे में जब चूंकि हमारे पास न्यूक्लियर पावर सबमरीन कम है तो हम नॉन न्यूक्लियर या कन्वेंशनल पावर सबमरीन पर अपनी डिपेंडेंसी को और बढ़ाएंगे। तो ऐसे में INS Vagir या प्योर 75 है, इसकी इंपॉर्टेंस ऑटोमेटिक बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। There are in addition to submarine belonging to three classes, diesel electric category जो इसकी जिसकी INS Vagir भी है, Kalvari, Shishumar and Sindhu Ghosh, some of which are ageing. तो इन क्लास की जो सबमरीन है सिंधु घोष, शिशुमार, कलवारी, ये सभी क्लास की सबमरीन अब एजिंग यानी कि अपने डीकमीशन के टाइम बढ़ रही हैं। तो ऐसे में इंडिया को आवश्यकता है कि और से अधिक और से और जो है सबमरीन को प्रोड्यूस करे, उनको बनाए ताकि कि हम इन सबमरीन्स को रिप्लेस कर सकें। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। I hope आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.